मेरा first vlog viral नहीं हुआ। फ्रेंड्स, बहुत से लोग जानना चाहते हैं कि आखिर मेरा first vlog viral क्यों नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाला हूं कि आप क्या गलती कर रहे हैं और क्यों नहीं आपका first vlog viral हो रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी जानना चाहते हैं और इस वीडियो पे यही जानने के लिए आए हैं कि मेरा first vlog viral क्यों नहीं हो रहा है, कैसे वायरल कर सकूं, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, पूरा ध्यान से देख लीजिएगा। और ध्यान से देखेंगे तब आप अपनी first vlog बनाएंगे तो आपका first vlog, मैं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कहता हूँ कि आपका भी first vlog viral होगा ही होगा। करना क्या है और कौन सी ट्रिक्स यूज करना है, चलिए हम आपको एक एक तरीका यहाँ पे बताता हूँ। सबसे पहला स्टेप यह है फ्रेंड्स कि आपको अपनी first vlog बनाने से पहले आपको ये सोच लेना है, ये समझ लेना है कि हमारी first vlog मतलब जो है किस तरीके का बनाऊँ। यूट्यूब पे आपको करना क्या है, सबसे पहले यूट्यूब पे जाना है, वहाँ पे my first vlog search करना है और बहुत से लोगों की first vlog दिख जाएगा, ठीक है। और ये देखिए किसका वीडियो यानी कम यानी कम समय में अपलोड किया, यानी दो से चार दिन के अंतर में वीडियो जो अपलोड किया गया और व्यू अच्छा खासा उस पर देखने को मिल रहा है, उस वीडियो को वहाँ से प्ले कीजिए। और मैं प्ले करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको प्ले करना पड़ेगा जानने के लिए, क्या जानना है वो भी बता रहा हूँ। देखिए आपको वहाँ पे उस वीडियो को प्ले करना है, ठीक है। और प्ले करने के बाद से फ्रेंड्स आपको करना क्या है, वहाँ पे उनकी टाइटल देखना है क्या लिखे हैं, ठीक है, टाइटल में क्या लिखे हैं, ठीक है, और डिस्क्रिप्शन में क्या लिखे हैं, ठीक है, और टैग में भी आपको देख लेना है क्या लिखे हैं, ठीक है। ये तीनों चीज़ आपको देख लेना है कि क्या क्या वो लिखे हैं अपने टैग, जो टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन होता है उसमें क्या क्या लिखे हैं, ठीक है। और ये भी देख लेना, वहाँ पे वो कैटेगरी नहीं दिखेगा तो कैटेगरी आपको क्या करना है, पीपल एंड ब्लॉग की कैटेगरी सेलेक्ट करके अपनी वीडियो को अपलोड करना है। अब बात कर लेते हैं कि भाई ये देखने से क्या फ़ायदा होगा, अभी बाकी है। उस वीडियो में ये भी आपको देखना है कि जो बंदा जिसका वीडियो viral हो गया है वो आखिर वीडियो में बोला कैसे है, क्या बोला है, किस तरीके से बोला है, और कुछ वीडियो में सिनेमैटिक शॉट्स होता है दिखाया है तो किस तरीके से दिखाया है, कैसे रिकॉर्ड किया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको क्लियर ये करना चाहता हूँ कि आपको अपनी वीडियो बनाने से पहले थोड़ा आराम से रिलैक्स हो जाना है, माइंड को एकदम फ्री कर लेना है, थोड़ा सोच लेना है, समझ लेना है, और फिर आपको बोलने से पहले आपको अपनी ब्लॉग में सिनेमैटिक शॉट्स यूज जरूर करें, क्योंकि फ्रेंड्स सिनेमैटिक शॉट्स जो है ना काफ़ी लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं उससे और लोग उस वीडियो को देखना पसंद कर रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको सिनेमैटिक शॉट्स रिकॉर्ड करना है और आप सिनेमैटिक शॉट्स देखिए फ्रेंड्स, आपको ज़्यादा लंबा रिकॉर्ड नहीं करना है, पाँच से दस सेकेंड का स्टार्टिंग का सिनेमैटिक शॉट्स आप रिकॉर्ड कीजिए, ठीक है। और रिकॉर्ड करने के बाद से फ्रेंड्स उसको क्या कर लीजिए, आप सेव कर लीजिए, ठीक है। और फिर आपको अपनी फेस दिखाकर बोलना है कि हेलो फ्रेंड्स, यह मेरा फर्स्ट ब्लॉग है और सभी लोग अपना first vlog बना रहे थे और सभी का viral भी हो जा रहा है, तो हमने भी सोचा कि क्यों ना हम अपना first vlog बनाएं और कहीं ना कहीं भगवान और आप लोगों का सपोर्ट रहा तो मेरा भी first vlog viral हो जाएगा और मैं भी अपनी जो मतलब मेरा मतलब यार मनोकामना है पूर्ण हो जाएगा, यानी जो भी मैं चाहता हूँ वो कर सकूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको बोल लेना है, ठीक है, इतना बोलना है, ठीक है। अब बोलने के बाद से आपको फिर स्टॉप कर लेना है कैमरे को, और कैमरे को स्टॉप करने के बाद से फ्रेंड्स आपको फिर से कुछ उसी टाइप का जो स्टार्टिंग में सिनेमैटिक शॉट्स लिए हैं उसी से रिलेटेड आपको फिर से सिनेमैटिक शॉट्स लेना है, थोड़ा अट्रैक्टिव करके, वो भी पाँच से दस सेकेंड का ही लेना है, ठीक है। और फिर क्या करना है, जो भी स्टार्टिंग का सिनेमैटिक है वो रहेगा, फिर उसके बाद से आप जो बोले हैं वो वाला वीडियो लीजिएगा, और फिर जो लास्ट में सिनेमैटिक लिए हैं उसको लीजिएगा, और फिर उसके बाद से अपनी फेस दिखा के अपनी वीडियो में ब्लॉग में बोलना है, और ज़्यादा बड़ा ब्लॉग नहीं करना है। सिनेमैटिक शॉट पाँच सेकंड से दस सेकंड के अंदर के ही रखें, ठीक है। और अपना जो बोल रहे हैं फ्रेंड तो एक से दो मिनट के अंदर की आपकी वीडियो मतलब कंप्लीट हो जानी चाहिए, इस तरीके से आपको बोलना है, ठीक है। अब तो आपने तो उतना बोल दिया कि सभी लोग बना रहे थे, हमने भी बनाया और आप लोग की हेल्प रहा तो मतलब वायरल हो जाएगी। और फिर आगे क्या बोलना है, ये बोलना है कि फ्रेंड्स यह चेहरा तो आप लोगों को अभी नया लग रहा होगा और न, इस चेहरे को आप लोग पहचानते ही नहीं है क्योंकि अभी नया है और कोई भी मेरा मतलब पहले से कोई यूट्यूब पे चैनल ही नहीं है, तो आप लोग कैसे पहचानेंगे। तो चलिए हम आपको बता देते हैं फटाक से कि मैं कौन हूँ और कहाँ के रहने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स मेरा नाम कृष्णा है और मैं यूपी के यानी उत्तर प्रदेश के रहने वाला हूँ। और मैं अपना हाल ही में अपना इंटरमीडिएट का जो एग्ज़ाम था वो कंप्लीट कर लिया हूँ। और कंप्लीट करने के बाद से और घर पे बैठा था तो सोचा यार सभी लोग ब्लॉग बना रहे हैं, क्यों ना मैं भी बनाऊँ, ट्राई करूँ, कोशिश करने में क्या जा रहा है। तो मैंने भी कोशिश किया। तो ये मेरी छोटी सी ब्लॉग थी, I hope कि आप लोगों को मज़ा आया होगा, अच्छा लगा होगा। और वीडियो थोड़ा से भी यार आप लोग को दिल में दिल से अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा। और भी अगर ब्लॉग आप लोग देखना चाहते हैं, अगर इस भाई की इस ब्लॉग को आप लोग पसंद किए हैं, अच्छा लगा तो कमेंट करके बताइएगा, मैं फिर से ब्लॉग लाऊंगा आप लोगों के लिए। धन्यवाद। ठीक है फ्रेंड, इस तरीके से आपको बोल के अपनी फटाक से अपनी वीडियो को दो मिनट के अंदर की ही रिकॉर्ड कर लेना है। थोड़ा सिनेमैटिक और थोड़ा आपको फेस, यानी बीच बीच में सिनेमैटिक डालना है, स्टार्टिंग में सिनेमैटिक, बीच में सिनेमैटिक और मन करते बीच में सिनेमैटिक आप थो, थोड़ा सा लगा सकते हैं। और यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट बात ये बताऊँ, जब एडिटिंग करें तो उसमें म्यूजिक यूज करें और म्यूजिक यूज करें। अब देखिए जिनका जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें कौन सा म्यूजिक यूज किए, वही म्यूजिक आपको भी यूज करना है। और थोड़ा म्यूजिक का साउंड अपने साउंड से थोड़ा कम रखें, और जहाँ सिनेमैटिक है वहाँ पे नॉर्मल जैसा म्यूजिक रहेगा सेम वैसे ही आपको म्यूजिक का साउंड छोड़ देना है, उसमें कुछ नहीं करना है। और जहाँ आपका फेस दिख रहा है वहाँ पे म्यूजिक के वॉल्यूम को थोड़ा सा कम कर लेना है ताकि आपकी आवाज़ तेज़ सुनाई दे और जो म्यूजिक है उसका साउंड थोड़ा कम, ताकि अच्छा लगे, ठीक है।
तो इस तरीके से आपको बनाना है, ठीक है। और मैंने स्टार्टिंग में बोला कि आपको वीडियो में ये टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग जो है वो ध्यान से देख लेना। और जो भाई ने, देखिए यहाँ पे आप गलती कुछ नहीं करेंगे, मैं आपको जो कह रहा हूँ वो आपको फॉलो करना है। जो भाई जिनका वीडियो यानी दो से चार दिन के अंदर में उनकी वीडियो वायरल हो गई है और अच्छा खासा व्यू उस पर आ रहा है, देखने को मिल रहा है, उनकी जो टाइटल लिखे टाइटल सेम लिख ले, ठीक है। और जो डिस्क्रिप्शन लिखे हैं डिस्क्रिप्शन भी आपको सेम लिख लेना है, ठीक है। और जो टैग है टैग भी आपको सेम लिख लेना है, ठीक है, ठीक है। ये सब आपको कर लेना है, सेम ही कर लेना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है फ्रेंड, ठीक है। और जो भी बात रहेगी आपको मन में सवाल रहेगी तो आप कमेंट करके यहाँ पे पूछ सकते हैं, मैं आपको बहुत ही आसान तरीका से बता दूंगा, समझा दूंगा कैसे आपको क्या-क्या करना है, ठीक है। या फिर हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आके आप हमसे बात कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। मैं आपको पूरा हेल्प करूँगा कि कैसे क्या करना है, किस तरीके से करना है, ठीक है। और फ्रेंड्स मैंने जो बताया आपको कि अपनी ब्लॉग में किस तरीके से बोलना है, तो मैंने तो बोल के एग्जाम्पल के तौर पर आप लोगों को बताया, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि कुछ एंटरटेन टाइप का, फनी टाइप के, अच्छा यूनिक बता, मतलब वीडियो में दिखाइए, बोलिए और इस टाइप से बोलिए फ्रेंड्स कि लोग आपकी साउंड्स के साथ जुड़ जाए, आपको आपकी वीडियो को देखें। जब वीडियो को लोग देखेंगे फ्रेंड्स तभी तो वीडियो वायरल होती है, और कुछ नहीं है। वीडियो पे अगर कोई भी, अगर हमारे वीडियो आप देख रहे हैं, अगर इस वीडियो का आपने पूरा देख लेते हैं हमारा वीडियो वायरल हो जाएगा, सभी को अच्छा लगेगा। और सभी जो भी आ रहे हैं हमारे वीडियो पे रुक रहे हैं, वीडियो को पूरा देख रहे हैं, तो हमारी वीडियो आराम से वायरल हो गई, इसमें कोई टेंशन नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो पे लोगों को रोकना सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। वीडियो पे अगर लोगों को हम रोक लेते हैं तो हमारी first vlog कोई नहीं रोक सकता वायरल होने से, ठीक है। तो यही वीडियो में बतानी थी, बहुत से लोगों की ये सवाल थी कि मेरा first vlog viral क्यों नहीं हुआ, नहीं हो रहा है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाए अगर first vlog बनाना चाहते हैं तो, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।